वेल, अगर आपको ट्रेडिंग से पैसे कमाने हैं then आपको candlestick Patern के बारे में सीखना होगा। Because अगर आपको पता होगा ये पैटर्न बनने से प्राइस ऊपर जाएगा एंड ये पर्टिकुलर पैटर्न बनने से प्राइस नीचे। सो जरा सोचो आप इंटरडे या ऑप्शन ट्रेडिंग करके कितना अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हो। इसी के लिए आज के इस वीडियो में हम टोटल छह candlestick Patern के बारे में सीखने वाले हैं। एंड जो इस चैनल पे न्यू है मैं आपको बता दूं ये candlestick Patern पार्ट टू है। एंड अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा then I button पे लिंक है, पहले पार्ट वन जाके देख लेना। अब बिना टाइम वेस्ट किए आइए वीडियो शुरू करते हैं। अब मार्केट में बायर एंड सेलर दोनों है, जिसकी वजह से red and green candle form होती है और ये आपको कुछ ना कुछ बताने की कोशिश करती है। बट कभी आपने नोटिस किया है चार्ट पे ऐसा ब्लैक कलर का पैटर्न भी फॉर्म होता है। बेसिकली इस टाइप के पैटर्न को बोलते हैं डोजी। अब डोजी हमें बताता है मार्केट में बायर एंड सेलर ने इक्वल परफॉर्म किया। फॉर एग्जाम्पल प्राइस दस रुपए पे स्टार्ट हुई एंड बायर ने उसे पंद्रह रुपए तक ले गए, बट वहां से सेलर एक्टिव हुए एंड प्राइस को नीचे पांच रुपए तक ले गए, बट बायर वापस एक्टिव हुए एंड प्राइस को दस पे लेके जाके क्लोज कर दिया। अब इससे हुआ ये, जहां से प्राइस स्टार्ट हुआ था वहीं पे आगे क्लोज हो गया, जिसके वजह से डोजी पैटर्न फॉर्म हुआ। बट अगर हम डोजी का नाम बदल दे then हमारा फर्स्ट पैटर्न फॉर्म होता है, जिसका नाम है ड्रैगन फ्लाई डोजी। अब इनके नाम थोड़े अजीब लग रहे होंगे because ये सारे candlestick Patern के नाम जापानीज लोगों ने रखे थे। अब आपको ये पैटर्न ड्रैगन फ्लाई की बॉडी की तरह लग रहा होगा। बेसिकली ये बुलिश सिग्नल इंडिकेट करता है। It's mean अगर प्राइस नीचे गिर रहा हो and dragon fly doji form होता है then हो सकता है वहां से प्राइस ऊपर की तरफ जाए। बट अगर हमें आइडेंटिफाई करना है ये ड्रैगन फ्लाई डोजी है या नहीं, then हमें कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। फर्स्ट, अभी जैसा हमने बताया dragon fly doji bullish signal indicate करता है, it's mean इसे हमेशा डाउन ट्रेंड में बनना चाहिए। इसमें रेड एंड ग्रीन इतना मैटर नहीं करता, बट अगर ग्रीन रही then वो थोड़ा पॉजिटिव रहता है कि ये बुलिश सिग्नल है। बट अगर dragon fly doji up trend में बनता है then हम उसे ड्रैगन फ्लाई डोजी नहीं बोलेंगे। सेकंड, ड्रैगन फ्लाई डोजी की बॉडी छोटी होनी चाहिए एंड जो अपर वीक है वो नहीं होनी चाहिए, छोटी रही तो भी चलेगा। एंड जो लोअर वीक है वो उसकी बॉडी से सिक्स एक्स बड़ी होनी चाहिए। Third and last point, dragon fly doji बनने के बाद जो नेक्स्ट कैंडल है वो ड्रैगन फ्लाई के बॉडी से ऊपर बननी चाहिए। अगर बॉडी के बीच में या नीचे बनती है then उसे हम ड्रैगन फ्लाई डोजी नहीं बोलेंगे। अब अगर ये तीनों पॉइंट मैच होते हैं then हो सकता है यहाँ से मार्केट अप ट्रेंड में जाएगी। चलिए इसे लाइव चार्ट पे देखते हैं। जैसा आप यहाँ देख सकते हो यहाँ ड्रैगन फ्लाई डोजी फॉर्म हुआ है। अब आप देखोगे ये डाउन ट्रेंड में बना है, इसकी लोअर विक सिक्स एक्स बड़ी है एंड जो इसकी नेक्स्ट कैंडल है वो इसकी बॉडी से ऊपर स्टार्ट हो रही है। It's mean हम इसे ड्रैगन फ्लाई डोजी बोल सकते हैं। आप देखोगे यहाँ से ट्रेंड चेंज भी हुआ है। अब अगर आपको एंट्री लेना है then इसकी नेक्स्ट कैंडल आपकी एंट्री होगी एंड इसका लोअर विक आपका होगा stop loss. Second pattern is gravestone doji. अब ये पैटर्न बेरिश सिग्नल इंडिकेट करता है। It's mean अगर प्राइस अप ट्रेंड में है and gravestone doji form होता है then वहां से ट्रेंड रिवर्स हो सकता है नीचे की तरफ। बट इसे भी आइडेंटिफाई करने के लिए हमें कुछ बातों का ध्यान देना होगा। फर्स्ट, जैसा मैंने बताया ये बेरिश सिग्नल इंडिकेट करता है, it's mean इसे हमेशा अप ट्रेंड में बनना चाहिए। अगर ये डाउन ट्रेंड में बनता है देन हम इसे ग्रेवस्टोन डोजी नहीं बोलेंगे। इसमें भी कलर मैटर नहीं करता, बट अगर रेड कैंडल बनती है देन वो ज्यादा बेरिश सिग्नल इंडिकेट करती है। सेकंड, इसकी बॉडी छोटी होनी चाहिए बट इसकी अपर विक सिक्स एक्स या उससे बड़ी होनी चाहिए एंड लोअर विक नहीं होनी चाहिए या थोड़ी होगी तो भी चलेगा। लास्ट पॉइंट, ग्रेवस्टोन डोजी बनने के बाद जो नेक्स्ट कैंडल है वो ग्रेवस्टोन डोजी की बॉडी से नीचे बननी चाहिए। अगर ऊपर या बीच में बनती है देन हम इसे ग्रेवस्टोन डोजी नहीं बोलेंगे। अब अगर ये तीनों पॉइंट मैच होता है देन हो सकता है जो ट्रेंड ऊपर जा रहा था वो ट्रेंड रिवर्स होके नीचे की तरफ आने लगे। चलिए इसे भी एक बार लाइव चार्ट पे देखते हैं। जैसा आप यहाँ देख सकते हो अब ट्रेंड में ग्रेवस्टोन डोजी फॉर्म हुआ है, इसकी विक भी बॉडी से सिक्स एक्स बड़ी है एंड इसकी नेक्स्ट कैंडल ग्रेवस्टोन डोजी से नीचे स्टार्ट हो रही है एंड आप यहाँ देख सकते हो ट्रेंड रिवर्स भी हुआ है। अब अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग कर रहे हो देन आप पुट ऑप्शन बाय करके अच्छे खासे प्रॉफिट जनरेट कर सकते हो ट्रेंड रिवर्स होने तक। अब अगर आपको एंट्री लेनी है देन ग्रेवस्टोन डोजी की नेक्स्ट कैंडल आपकी एंट्री होगी एंड क्योंकि आप शॉर्ट सेलिंग कर रहे हो देन इसके अपर वीक आपका होगा स्टॉप लॉस। अब ये दोनों कैंडलस्टिक पैटर्न में डिफरेंस ये है कि dragon fly doji bullish signal indicate करता है एंड ग्रेवस्टोन डोजी बेरिश। और एक बात गाइस, ये अभी आपको आसान लग रहा होगा बट अगर आपने इसे इम्प्लीमेंट नहीं किया देन आप इसे भूल जाओगे। इसी के लिए आप ये सारे पैटर्न के नोट्स बना लेना ताकि आपको हमेशा याद रहे। Next pattern is bullish spinning top and bearish spinning top. आपने बचपन में स्पिनिंग टॉप से खेला होगा, उसी से इंस्पायर होकर जापानीज लोगों ने इसका नाम स्पिनिंग टॉप रखा है बिकॉज आप देखोगे ये स्पिनिंग टॉप जैसा ही दिखता है। अब ये दोनों पैटर्न भी सेम दिखते हैं बट इसमें डिफरेंस ये है जो बुलिश स्पिनिंग टॉप है वो बुलिश सिग्नल इंडिकेट करता है एंड जो बेरिश स्पिनिंग टॉप है बेरिश। अब इसे भी आइडेंटिफाई करने के लिए कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। फर्स्ट, बुलिश स्पिनिंग टॉप हमेशा डाउन ट्रेंड में बनना चाहिए बिकॉज वो बुलिश सिग्नल इंडिकेट करता है। उसका अपोजिट बेरिश स्पिनिंग टॉप हमेशा अप ट्रेंड में बनना चाहिए। सेकंड, ये दोनों के बॉडी से upper and lower wick two X या उससे बड़ी होनी चाहिए। And third and last one, bullish spinning top की नेक्स्ट कैंडल हमेशा बॉडी से ऊपर बननी चाहिए एंड इसका अपोजिट बेरिश स्पिनिंग टॉप की नेक्स्ट कैंडल हमेशा बॉडी से नीचे बननी चाहिए। अब इसे भी लाइव चार्ट पे देखते हैं। जैसा आप यहाँ देख सकते हो यहाँ बुलिश स्पिनिंग टॉप फॉर्म हुआ है, इसका मतलब बायर स्ट्रॉन्ग है compare to the seller and आप यहाँ देख सकते हो प्राइस ऊपर भी गया है। सेम उसका अपोजिट आप यहाँ देख सकते हो बेरिश स्पिनिंग टॉप बनने के बाद प्राइस नीचे गया है। इट्स मीन यहाँ सेलर स्ट्रॉन्ग है कंपेयर टू द बायर. अब इसमें आपकी एंट्री एंड स्टॉप लॉस क्या होगा आप कमेंट में बताना। अभी तक आपको वीडियो पसंद आ रही है तो एक लाइक कर देना एंड अपने सारे फ्रेंड्स के पास भी शेयर कर देना इस वीडियो को ताकि उन्हें भी कैंडल स्टिक पैटर्न के बारे में समझ आए। एंड ये सिर्फ सिंगल कैंडल स्टिक पैटर्न है, अगर आपको double and triple candlestick pattern के बारे में सीखना है देन कमेंट में जरूर बताना, हम आपको वो भी सिखाएंगे। सिंगल कैंडल स्टिक पैटर्न का लास्ट पैटर्न है bullish marubozu and bearish marubozu. अब मारूबुजो का मतलब होता है स्ट्रॉन्ग। अगर बुलिश मारूबुजो फॉर्म होता है देन ये स्ट्रॉन्ग सिग्नल इंडिकेट करता है कि बायर स्ट्रॉन्ग है compare to the seller and जो प्राइस नीचे गिर रहा था वहां से प्राइस ऊपर जा सकता है। आप देखोगे इसकी विक नहीं है और अगर हल्की विक रही तो भी चलेगा। अब इसकी नेक्स्ट कैंडल बुलिश मारूबुजो से ऊपर बननी चाहिए, जब ही हम इसे बुलिश मारूबुजो बोलेंगे। सेम इसका अपोजिट अगर बेरिश मारूबुजो फॉर्म होता है, ये स्ट्रॉन्ग सिग्नल इंडिकेट करता है कि सेलर स्ट्रॉन्ग है compare to the buyer and जो ट्रेंड ऊपर जा रहा था हो सकता है वहां से ट्रेंड रिवर्स हो जाए नीचे की तरफ। अब इसकी भी नेक्स्ट कैंडल बेरिश मारूबुजो से नीचे बननी चाहिए। अब अगर ये सारे पॉइंट मैच होते हैं देन हो सकता है यहाँ से ट्रेंड रिवर्स होगा। अब चलिए ये दोनों को लाइव चार्ट पे देखते हैं। जैसा आप यहाँ देख सकते हो बुलिश मारूबुजो बनने के बाद प्राइस ऊपर की तरफ गया है। अब इसमें एंट्री एंड स्टॉप लॉस क्या होगा आप कमेंट में बताना। सेम आप देख सकते हो यहाँ बेरिश मारूबुजो फॉर्म होने के बाद प्राइस जो ऊपर जा रहा था वो नीचे आने लगा। सो, ये पैटर्न के साथ हमारे सिंगल candlestick पैटर्न कंप्लीट होते हैं। अब आपको नेक्स्ट टॉपिक क्या सीखना है कमेंट में जरूर बताना एंड वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक कर देना और चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना ताकि आपसे कोई ऐसी वैल्यूएबल वीडियो मिस ना हो जाए। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।